सबको जय यीशु की। फिर एक बार हम सभी ईश्वर का वचन सुनने के लिए तैयार हो जाएं। आज विषय है सावधान रहो। इस शब्द को हम लोगों ने बार बार सुना होगा, सावधान रहो, और सुनते आए हैं। हर जगह पर इस बात को लिखा हुआ हमने देखा होगा, सावधान खतरा है, और जो सावधान नहीं रहता है उस खतरे में फंस सकता है। चाहे वो बिजली के तार जहाँ हो वहाँ पर लिखा रहता हो सावधान खतरा है, या फिर ट्रैफिक पर, रोड पर, रेल रोड पर, अलग-अलग जगहों पर लिखा रहता है सावधान। और जो व्यक्ति उसका पालन करता है वो बच जाता है, जो उस बात का पालन नहीं करता है वो खतरों में फंस सकता है। आज के दिन में हम लोग बाइबल के द्वारा हम देखें प्रभु हमसे किन बातों से सावधान रहने के लिए कहता है। अगर हम प्रभु की बातों को सुने और माने और सावधान रहें तो हम भी खतरों से बच सकते हैं, मुसीबतों से बच सकते हैं। प्रवक्ता ग्रंथ अध्याय 21 में लिखा है, पुत्र क्या तुमने पाप किया है? तो फिर ऐसा मत करो। सवाल किया गया है हम सबों के सामने, पुत्र, बेटा, क्या तुमने पाप किया है? अगर पाप किया है तो ऐसा मत करो, अपने पुराने पापों के लिए क्षमा मांगो। प्रभु का वचन कहता है अगर तुमने पाप किया है ऐसा मत करो, अपने पुराने पापों के लिए क्षमा मांगो, क्योंकि यह खतरा है और इस खतरे से हमें सावधान रहने के लिए प्रभु हमें बताता है। पाप एक ऐसा खतरा है जिस खतरे में अगर कोई फंस जाए तो उसकी ज़िंदगी बर्बाद हो सकती है, उसके आत्मा का विनाश हो सकता है, जो कि प्रभु नहीं चाहते हैं। इसलिए प्रभु हमें आज के दिन में अपने वचनों के द्वारा बताता है, सावधान रहो, सतर्क रहो, जागते रहो, प्रार्थना करते रहो, क्योंकि तुम्हारा शरीर जो है दुर्बल है, बार बार पाप की ओर झुक जाता है, पाप में पड़ सकता है, पाप में फंस सकता है, लेकिन तुम्हारी आत्मा जो है तत्पर है, आत्मा जो है अजर है, अमर है। इसलिए उस दुर्बल शरीर को मजबूत बनाने के लिए हमें सावधान रहना होगा, सतर्क रहना होगा, प्रार्थना करते रहने होगा, और इस प्रकार से हम पापमय खतरों से बच सकते हैं। आगे प्रभु का वचन कहता है, सांप के सामने की तरह पाप से दूर भाग जाओ। अगर खतरा है, मान लो खतरा है, यहाँ पर उदाहरण दिया सांप, मान लो कोई नाग है, काला नाग है, और उस काले नाग के पास जब आप जाओगे वो काटेगा। अगर वो काटेगा उससे हमारा नुकसान होगा। किस हद तक नुकसान होगा? अगर तुरंत इलाज नहीं किया गया हो हम मर भी सकते हैं। इसलिए प्रभु अपने वचन के द्वारा क्या कहता है, सांप के सामने की तरह पाप से दूर भाग जाओ। जैसे कोई भी व्यक्ति सांप के पास जाना नहीं चाहेगा, क्योंकि हर कोई व्यक्ति को पता है कि अगर ये काटेगा इसका जहर मेरे शरीर में फैल जाएगा और मैं मर जाऊंगा, ये पता है। इसलिए हर कोई व्यक्ति सांप के सामने नहीं जाएगा। हर कोई व्यक्ति प्रयास करेगा कि हम सांप से बचे रहें, और जब तक बचे रहें अच्छी बात है। इसलिए प्रभु क्या कहता है, सांप के सामने की तरह पाप से दूर भाग जाओ। यदि पास जाओगे तो वह तुमको काटेगा। प्रभु का वचन कहता है, यदि पास जाओगे तो वह तुमको काटेगा और उसके दांत सिंह के दांत जैसे हैं, वे मनुष्य की आत्माओं का विनाश करते हैं। यानी कि पाप जो है मनुष्य के आत्मा का विनाश कर देते हैं। मनुष्य, मैं इस प्रकार से समझाऊंगा, तीन प्रकार से है। वो है आत्मा है, शरीर है और उसमें प्राण भी है। आत्मा है, शरीर है और प्राण है। सबसे पहले मनुष्य जब मनुष्य जब पाप करता है, पाप का असर उसके आत्मा पर हो जाता है, उसके आत्मा पर पाप का वार होता है। और जब आत्मा पर पाप का वार होता है, वहाँ पर अगर हम अनदेखा करेंगे, ध्यान नहीं देंगे, सतर्क नहीं रहेंगे, सावधान नहीं रहेंगे, वो पाप का जो असर जो हमारे आत्मा पर होता है, आत्मा से हमारे शरीर पर होता है। हमारे शरीर पर जब वार होता है तब धीरे धीरे दिखने लगता है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। जब हमारे शरीर पर, आत्मा से शरीर पर उसका वार होता है, असर होता है, दिखने लगता है, उस वक्त तीसरा नतीजा हमारे साथ ये हो सकता है, हमारा मन डिस्टर्ब हो सकता है। हम बीमार पड़ गए किसी बात को लेके तो चिंतित हो गए, परेशान हो गए, दवाई लाए, लेकिन हमारा मन डिस्टर्ब्ड रहेगा। यानी कि आत्मा पर जो पाप का असर होता है वो असर शरीर में और शरीर के उस महत्वपूर्ण शरीर का हिस्सा है मन, उस मन पर उसका अटैक हो जाता है, असर हो जाता है, उसका प्रभाव पड़ जाता है। और इस प्रकार से धीरे धीरे क्या होता है, प्रभु का वचन कहता है जो पाप जो है, जो इतना खतरनाक है, इतना भयानक है, वो हमारे आत्मा का विनाश करता है। यानी कि आत्मा का विनाश यानी कि शरीर का भी विनाश हो गया, मन का भी विनाश हो गया, हर प्रकार से हमारा विनाश हुआ, हर प्रकार से हमारी बर्बादी हुई। इसलिए प्रभु हमें बताता है सावधान रहो। सावधान किस प्रकार से? सांप के सामने की तरह पाप से दूर भाग जाओ। यदि पास जाओगे सांप तुमको काटेगा, और सांप जब हमें काटेगा क्या होता है? हमारे शरीर का नुकसान होता है। शरीर को तो मरना है एक दिन, वो दिक्कत नहीं है। लेकिन प्रभु का कहने का क्या तात्पर्य है, सांप के सामने से भाग जाओ क्योंकि उसके दांत सिंह के दांत जैसे हैं और वो विष से भरे हुए हैं, वो हमारा आत्मा का विनाश करते हैं। यानी कि पाप क्या करता है? हमारा आत्मा का विनाश करता है। पाप हमारे आत्मा का विनाश करता है। इसलिए प्रभु नहीं चाहता है कोई भी व्यक्ति मर जाए, यानी कि उसका आत्मा का विनाश हो, क्योंकि हर कोई व्यक्ति के लिए स्वर्ग राज्य में प्रभु यीशु ने एक निवास स्थान बनाया है। वहाँ पर पहुँचने का, इस दुनिया के जीवन के बाद वहाँ पर पहुँचने का पिता परमेश्वर की योजना है कि हम सब के सब इस दुनिया के जीवन के बाद वहाँ पहुँच जाएँ, जो निवास स्थान हमारे लिए बनाया है वहाँ पर हम जिएं। अगर हम पाप में रहेंगे हम वहाँ पर नहीं पहुँच पाएंगे, और उसको कहते हैं बर्बाद हो जाना, जो कि प्रभु यीशु लूकस के सुसमाचार अध्याय तेरह पद संख्या तीन और पाँच में क्या कहता है, यदि तुम पश्चाताप नहीं करोगे तो नष्ट हो जाओगे, बर्बाद हो जाओगे। इसका अर्थ क्या है? मेरी आत्मा पाप की वजह से मर जाएगी और मैं वहाँ नहीं पहुँच पाऊँगा स्वर्ग, जहाँ ईश्वर ने मेरे लिए निवास स्थान तैयार किया है, वहाँ पर मैं नहीं पहुँच पाऊँगा। वहाँ पर नहीं पहुँच पाना यानी कि बर्बाद हो जाना, इस धरती पर बर्बाद हो जाना। शरीर को तो मरना है, शरीर चाहे जितना भी अच्छा हो, स्वस्थ हो, तंदुरुस्त हो, ताकतवर हो, सुंदर हो, आकर्षक हो, जैसा भी हो, ये शरीर एक दिन मर जाएगा, क्योंकि ये शरीर इस धरती के मिट्टी से बनाया हुआ है, एक मिट्टी का पुतला है। ये मिट्टी का पुतला मर जाएगा, लेकिन हम इस शरीर में इस वक्त हैं। जिस दिन मौत आएगी उस दिन शरीर त्याग देंगे, लेकिन हम जो हैं अजर हैं, अमर हैं, और उसी के लिए ईश्वर ने बनाया है, यानी कि हमारा आत्मा, उसका विनाश नहीं होना चाहिए। इसलिए ईश्वर हम सबों से बताता है सावधान रहो, सतर्क रहो उस पाप से, क्योंकि पाप का वार, पाप का अटैक हमारे आत्मा पर होता है। उसके बाद प्रभु अपने वचन के द्वारा बताता है, प्रत्येक अपराध दुधारी तलवार जैसा है, प्रत्येक अपराध दुधारी तलवार जैसा है, उसके घाव का इलाज नहीं होता। हर एक अपराध, हर एक गलती, हर एक पाप दुधारी तलवार जैसे, यानी कि इस तरफ भी काटना, इस तरफ भी काटना, दोनों तरफ से काटना, और इस प्रकार से दुधारी तलवार जैसा है प्रत्येक अपराध, तो उसका घाव का इलाज नहीं होता। यानी कि हर जगह से हमारे पर वार करता है पाप, हर तरफ से हमें बर्बाद करता है, हर तरफ से हमें बेकार कर देता है, हर तरफ से हमें इनवैलिड कर देता है। इसलिए प्रभु क्या कहता है, प्रत्येक अपराध दुधारी तलवार जैसा है, उसका घाव का इलाज नहीं होता। यानी कि उसका इलाज क्या है, उसका वैसे इलाज नहीं होता जैसे शरीर को बीमारी लग गई हो और उसके लिए इलाज कर दिया हो। आत्मा पर जब असर होता है पाप का, आत्मा पर वार होता है, उसका इलाज एकमात्र है, वह है पश्चाताप। जब तक हम पश्चाताप नहीं करेंगे तब तक ईश्वर हमें नहीं बचा पाएगा, क्योंकि ईश्वर ने हम सबों को बचाने के लिए अपने पुत्र यीशु को भेजा। यीशु ने हम सबों की ओर से प्रायश्चित किया, हमारे पापों के लिए प्रायश्चित करते हुए दुख भोगे, कोड़ों के मार खाए, हर प्रकार के उपहास निंदाएं सही, भारी क्रूस को उठाया, कलवारी तक भारी क्रूस को लेकर चले और वहाँ पर तीन घंटों तक उन तीन किलों के बीच में, धरती और आसमान के बीच में अपने हाथों को फैलाते हुए तड़पते रहे, संघर्ष करते रहे, पिता से प्रार्थना करते रहे, पिता इन्हें क्षमा कर क्योंकि नहीं जानते कि क्या कर रहे हैं। और अंतिम में सब कुछ समाप्त हुआ यह कहते हुए अपने प्राण त्याग दिया और इस प्रकार से मर गए। मरने के बाद तीसरे दिन फिर जी उठे। इस प्रकार से प्रभु यीशु ने हमें बचाने के लिए महान बलिदान चढ़ाया है, यानी कि प्रभु यीशु ने हमारे पापों के लिए प्रायश्चित किया है और उस प्रायश्चित का फल है मुक्ति। और प्रायश्चित का फल मुक्ति प्राप्त करने के लिए हम सबों को पश्चाताप करना है। पश्चाताप के बगैर कोई भी व्यक्ति प्रभु यीशु के द्वारा किए हुए प्रायश्चित का फल मुक्ति को प्राप्त नहीं कर सकता है। इसलिए प्रभु yeshu masih क्या कहता है, यदि तुम पश्चाताप नहीं करोगे तो सबके सब नष्ट हो जाओगे, बर्बाद हो जाओगे। यानी कि बड़े कठोर शब्दों से प्रभु हम सबों से इसलिए बात करता है ताकि हम सबके सब इस बात को जानें और समझें, उसके अनुसार कार्य करें। यानी कि प्रभु क्या कहता है, तुम्हारी पाप तुम्हारे आत्मा पर वार करेंगे और आत्मा पर ऐसे वार करेंगे उसका इलाज नहीं होगा। उसका एकमात्र इलाज है वह है पश्चाताप। और जो व्यक्ति बड़े ईमानदारी से पश्चाताप करता है उस व्यक्ति को क्षमा प्राप्त होगी। सूक्ति ग्रंथ अध्याय 28 प्रसंग 13 में लिखा है, जो व्यक्ति अपने पाप को छिपा के रखता है वह व्यक्ति उन्नति नहीं करेगा, वो तरक्की नहीं करेगा, उसका जीवन एक प्रकार से कुंठित होगा, बंधा हुआ रहेगा, उसका प्रोग्रेस खत्म हो जाएगा। ये बात प्रभु का वचन कहता है, जो व्यक्ति अपने पाप को छिपा के रखता है वो उन्नति नहीं करेगा, बल्कि जो व्यक्ति उसे प्रकट करते हुए छोड़ने का संकल्प करता है उस पर दया की जाएगी। सूक्ति ग्रंथ अध्याय 28 पद संख्या 13 में यह बात लिखी है। प्रभु हम सबों से कहता है, जब तक हम पाप में रहेंगे, पाप को छिपा के रहेंगे, तब तक हम उन्नति नहीं कर पाएंगे, तरक्की नहीं कर पाएंगे। तरक्की करना हो, पाप को पाप स्वीकार के संस्कार के अंतर्गत हमें प्रकट करना होगा, बताना होगा, एक एक चीज़ बताना होगा, व्यक्त करना होगा, प्रकट करते हुए उसको छोड़ने का संकल्प करना होगा, तब जाके हमें मुक्ति मिलेगी, तब जाके हमारे पाप क्षमा हो जाएंगे। प्रभु हमसे ये कहता है, यानी कि पाप हमारे अंदर रहेंगे तो हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। इसलिए इस पाप से सतर्क रहने के लिए, सावधान रहने के लिए प्रभु हमें आज के दिन में बताता है। एक उदाहरण मैं आपको दूंगा। अगर मान लो हमारे जीवन में पाप है तो कैसे हम बंधे रहेंगे। एक छोटा सा उदाहरण है, दो आदमी थे, वो आस पड़ोस में रहते थे और उनको दिन प्रतिदिन के कामकाज वो किया करते थे। दिन प्रतिदिन के कामकाज के बाद वो नदी पार करके दूसरी तरफ जाते थे नदी के, वहाँ पर जाके कुछ नशा करने की आदत उनको थी और इनकी इस प्रकार से अच्छी दोस्ती थी। दोनों कामकाज करने के बाद अपनी नाव पकड़कर एक जाते वक्त चलाता था, दूसरा बैठ जाता था। वहाँ जाके दोनों नशा करते थे, वापस आते वक्त जो बैठा है वो चलाता था, दूसरा बैठ जाता था। इस प्रकार से उनका तालमेल बना हुआ था। हर दिन शाम को काम धाम के बाद नदी से नाव के सहारे उस तरफ जाना, उस वक्त एक व्यक्ति चलाता था, उसके बाद नशा करने के बाद वापस आ जाना, दूसरा व्यक्ति चलाता था, और इस प्रकार से हर दिन जाना आना ये सिलसिला था। एक दिन ऐसा हुआ, नदी पार करके गए नाव के सहारे, वहाँ पर नाव को किनारे लगाया और नाव को वहाँ पर एक खूंटे पर उसके रस्सी डाल के बांध के रखा। उन्होंने उस दिन नशा थोड़ा ज़्यादा कर रखा था। ज़्यादा नशा करने के वजह से वो भूल गए कि नाव को उस खूंटे से बांध के रखा, उस रस्सी से उसको खोलना भूल गए थे। और जिसकी बारी थी नाव वापस चलाने की, वो चलाता रहा, चलाता रहा, चलाता रहा, चलाता रहा, चलाता रहा, पूरी रात बीत गई। और दूसरा व्यक्ति जिसकी बारी थी बैठने की, उसको नींद आ गई, वो सो गया क्योंकि नशा कर रखा था। दूसरे नशे में चलाता रहा, पूरी रात चलाता रहा और ये सोचता रहा आज हम क्यों नहीं पहुंच रहे हैं अपना हमारे घर, जबकि बहुत ही कम समय लगता है। अब पूरी रात घंटों भर उसने चलाया, नहीं पहुंच पाए। दूसरा व्यक्ति सोया, सुबह हो गई, होते होते उनकी नशा उतर गया। तब जाकर उन्होंने देखा रात भर हमने मेहनत की, वापस पहुंचने क्यों नहीं पहुंचे। तब देखा कि नशे के हालत में वो भूल गए थे, नाव की रस्सी नहीं खोली थी, जिस वजह से मेहनत तो की रात भर, पहुंचे कहीं नहीं।
पाप हमें इस प्रकार के बांध के रखता है और हम सोचते हैं कि हम मेहनत कर रहे हैं, हम आगे बढ़ रहे हैं। नहीं, पता कब चलता है? जब हमें एहसास होगा कि हम पाप में हैं, पाप में रहते हैं, पाप में जीते हैं, पापमय माहौल में हैं, पापमय संगतियों में हैं, पापमय आदतों में हैं। इस बात का एहसास होगा तब जाके हमें पता चलेगा कि हम आगे इसलिए नहीं बढ़ पा रहे हैं, हम बंधे हुए हैं। वो पाप हमारे जीवन के साथ वो बांध के रखता है और हम आगे नहीं बढ़ते। यही बात सूक्ति ग्रंथ में बताई गई है। जो व्यक्ति अपने पाप को अपने पास रखता है छुपा के, वह व्यक्ति उन्नति नहीं करेगा, बल्कि जो व्यक्ति अपने पाप को प्रकट करते हुए छोड़ने का संकल्प करता है उस पर दया की जाएगी। यानी कि ईश्वर की दया प्राप्त करने के लिए हमें पाप को पाप स्वीकार संस्कार के अंतर्गत प्रकट करते हुए छोड़ने का दृढ़ संकल्प करना पड़ेगा, तब जाके हम उस पाप को छोड़ सकते हैं, पाप से बच सकते हैं और हम आगे बढ़ सकते हैं, तरक्की कर सकते हैं। इसलिए प्रभु अपने वचन के द्वारा हम सबों को आज के दिन में बताता है, सावधान रहो उन पापों से, पापमय संगतियों से, पापमय आदतों से, पापमय योजनाओं से। बहुत प्रकार से लोग पाप करते हैं। एक तो लोग बोलते हैं चलो ये इंसान है, इंसान गलती करता है, गलती हो जाती है, ये ठीक है। दूसरी बात क्या है, लोग योजना बनाते हैं पाप करने के लिए। उदाहरण के लिए मैं बताऊं, आज के दिन में बच्चे यानी कि युवक युवतियां जाते हैं, कॉलेज जाते हैं या कोई डिग्री करने के लिए डिग्री कॉलेज जाते हैं या फिर डिप्लोमा करने के लिए कोई इंस्टीट्यूशन जाते हैं, वहाँ पर जाते हैं, वहाँ पर क्या प्लानिंग करते हैं, हाँ हम आज के दिन में अपने क्लास नहीं जाएंगे, हम फलाना जगह जाएंगे। और ये दूसरे उसके साथ जुड़ा हुआ व्यक्ति को बताते हैं, वह व्यक्ति सहमत हो जाता है, हाँ ठीक है, इस समय इस व्यक्ति इस जगह पर हम जाएंगे, वहाँ पर मिलेंगे। इस प्रकार से योजना बनाई जाती है। योजना बनाते हुए पाप किया जाता है। प्रभु हमें बताता सावधान रहो, जो योजना बनाते हुए पाप करते हो सावधान रहो। यानी कि हम तरक्की नहीं कर रहे हैं, हम अपनी हम अपने स्वयं के लिए गड्ढा खोद रहे हैं, बर्बादी का गड्ढा खोद रहे हैं, विनाश का गड्ढा खोद रहे हैं। इसलिए सावधान रहने के लिए प्रभु का वचन बताता है, यदि तुमने पाप किया है अपने पापों के लिए पश्चाताप करो, अपने पुराने पापों को त्याग दो, ऐसा मत करो। इस प्रकार के योजना बनाते हुए विनाश के पथ पर मत चलो, बर्बादी के पथ पर मत चलो। प्रभु कहता है सावधान रहो, सतर्क रहो, होश में आ जाओ। और ये बहुत ही जरूरी है, प्रभु हमें आज के दिन में बताता है।
इसलिए भाइयों बहनों, प्रभु का यह वचन हम सभी ग्रहण करें। सांप के सामने की तरह पाप से हम दूर भाग जाएं। पाप से, पापमय आदतों से, पापमय संगतियों से, पापमय योजना से अगर हम बचे रहेंगे, हमारा जीवन आगे बढ़ेगा। अन्यथा हम जहां हैं वहीं पर अटके रहेंगे और हम सोचेंगे हम आगे बढ़ रहे हैं, आगे नहीं बढ़ रहे हैं, तरक्की नहीं कर रहे हैं, और हमारा आत्मा का विनाश होगा, जो कि ईश्वर नहीं चाहता है। ये आत्मा ईश्वर ने हमें दिया है। ईश्वर ने जब आदम को बनाया, उसके अंदर प्राणवायु फूंका। वो प्राणवायु क्या है? वो आत्मा है। वो आत्मा वापस ईश्वर के हाथ में जाएगा, ईश्वर के पास जाएगा। इसलिए उसका विनाश नहीं करना है, उसकी जिम्मेदारी हमारी है, इसलिए उसका विनाश नहीं करना है। इसलिए प्रभु हमें बताता है, सावधान रहो, सावधान रहो, सतर्क रहो, सांप के सामने की तरह पाप से दूर भाग जाओ। वह खतरा है, यानी कि पाप खतरा हमारा आत्मा का विनाश करता है। इसलिए प्रभु हमें बताता है। बहुत सारे युवक युवतियां निराश हो जाते हैं। निराश इसलिए होते हैं, अपना प्रेम प्रसंग जब अटक जाता है, खत्म हो जाता है, दुखी हो जाते हैं, आगे जीने की कोई उम्मीद नहीं, क्योंकि जिससे प्यार करते थे या करता था वो प्यार खत्म हो गया, प्यार समाप्त हो गया, प्यार समाप्त हो गया। उसका सबसे पहला निर्णय ये होता है, जिंदगी खत्म कर दूं। जिंदगी खत्म नहीं होती। आत्महत्या करने से या खुदकुशी करने से, सुइसाइड करने से जिंदगी खत्म नहीं होती। आपका शरीर खत्म होगा, शरीर वैसे भी खत्म होगा। अगर आप सुइसाइड ना भी करोगे, 50 साल के बाद आप तभी मरोगे या 60 साल के बाद तभी मरोगे, तभी आपका शरीर खत्म हो जाएगा। लेकिन आपकी आत्मा कहाँ जाएगी? आत्मा के लिए मौत नहीं है भाइयों बहनों। आत्मा के लिए मौत की रचना ईश्वर ने नहीं की है। आत्मा जो है अजर है और अमर है, और उस आत्मा को बचाए रखना है। अगर मान लो आपने सुइसाइड कर दी, आपका शरीर को आपने मार दिया, आपकी आत्मा परेशान रहेगी, तड़पती रहेगी। आत्मा तब भी नहीं मरेगी। आत्मा जाएगी कहाँ? उस नरक में जाएगी। वहां पर भी मौत नहीं है, वहां पर भी उस आग में जीना होगा, उस आग में, उस तकलीफ में, उस दर्द में वहां पर जीना होगा। आत्मा चाहे नरक जाए तब भी जिएगी, स्वर्ग जाए तब भी जिएगी। मौत नहीं है, मौत शरीर को है, इंसान को मौत नहीं है। इंसान को अमर जीवन है, अनंत जीवन है, केवल शरीर ये मर जाएगा। युवक युवतियां जो सोचते हैं आत्महत्या कर लेंगे सब समाप्त हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, कुछ भी खत्म नहीं होगा। इसलिए हम सभी सावधान रहें, सतर्क रहें ऐसे विचारों से, ऐसे ख्याल से कि हम आत्महत्या कर देंगे सब खत्म हो जाएगा। नहीं, हम सावधान रहिए। आत्मा उसको बचा के रखनी है और हमें ईश्वर हमें इसलिए सावधान करता है।
प्रार्थना करो, जागते रहो, प्रार्थना करते रहो, जिससे कि तुम प्रलोभन में ना पड़ो, क्योंकि तुम्हारा शरीर दुर्बल है, कमजोर है, तुम्हारा आत्मा तत्पर है, आत्मा नहीं चाहता कि तुम ऐसा करो। इसलिए आत्मा को बचाने के लिए हमें शरीर को भी बचाना होगा, आत्मा को बचाने के लिए शरीर को बचाना होगा, और इस प्रकार से हम सुरक्षित रहेंगे। इसलिए प्रभु हमें बताता है सावधान रहो। हम आगे पढ़ते हैं प्रवक्ता ग्रंथ अध्याय 5 में, यह मत कहो मैंने पाप किया तो मेरा क्या बिगड़ा है। बहुत सारे लोग कहते हैं आज के दिन में, हमने पाप किया तो तुम्हारा क्या बिगड़ा, हमने पाप किया तो उसका क्या बिगड़ा, हमने पाप किया तो तुमको क्या दिक्कत है, हम नशा कर रहे हैं तुमको क्या परेशान हो रही है, हमने वो काम किया तो तुमको क्या दिक्कत है। लोग सवाल करते हैं। ठीक है, कुछ नहीं बिगड़ा है, ईश्वर की दया है, अच्छी बात है, लेकिन एक दिन आएगा सब कुछ बिगड़ जाएगा। जब सब कुछ बिगड़ जाएगा कोई कुछ नहीं कर पाएगा। कुछ समय पहले एक बहन ने मुझे फ़ोन किया, फ़ोन करके मुझे बताया, फादर जी हमारे इस व्यक्ति के लिए आप प्रार्थना कीजिए। मैंने कहा ठीक है, हम प्रार्थना करेंगे। उसने अपना नाम बताया और उसकी तकलीफ़ है बताया। मैंने ठीक है प्रार्थना किया। लगातार 2-3-4 दिन तक ऐसे ही हुआ, प्रार्थना करें तो मैंने पूछा हुआ क्या है, परेशानी क्या है, दिक्कत क्या है? तो बोले वो बोल नहीं पा रहे हैं, खा नहीं पा रहे हैं, पी नहीं पा रहे हैं, लेटे हुए हैं, पेट फूला हुआ है। मैंने पूछा हुआ क्या, क्या बीमारी है? तब उसने कहा वो बहुत नशा करते थे, जब नशा करते थे हमने बहुत बार उनको समझाया लेकिन वो माने नहीं, अब जाके हालत इतनी ख़राब हुई, कुछ भी ना खा पाते ना पी पाते हैं, पेट फूला हुआ है। यानी कि जब हम सोचते हैं कि मैंने पाप किया तो तुम्हारा क्या बिगड़ा है, हम सोचते हैं, लेकिन जब बिगड़ जाता कोई कुछ नहीं कर पाता है। इसलिए प्रभु बताता है क्षमा पाने की आशा में पाप पर पाप मत करते जाओ। यह मत कहो कि उसकी दया असीम है, वह मेरे असंख्य पाप क्षमा करेगा। उसकी दया के अतिरिक्त उसमें क्रोध भी है और उसका कोप पापियों पर भड़क उठता है। इसलिए प्रभु के पास शीघ्र ही लौट के आओ, दिन पर दिन उसमें विलंब मत करो, क्योंकि प्रभु का क्रोध अचानक भड़क उठेगा, दंड के दिन तुम्हारा विनाश होगा। इसलिए भाइयों बहनों, आज के दिन में हम इस प्रभु के वचन को सुनते हुए सावधान रहें, हमारी आत्मा को बचाने के लिए हम सतर्क रहें, निरंतर प्रयास करते रहें, हर प्रकार के बुराई से, पाप से, खतरों से, मुसीबतों से बचें, जिससे कि हम जो आत्मा ईश्वर ने हमें दी है उसको सुरक्षित रखें और हम उस, उस स्वर्ग में जाएं जहां ईश्वर ने हम सबों के लिए एक निवास स्थान बनाया है। इसलिए आज का विषय हम सबों ने मनन चिंतन किया है, सावधान रहो। इसलिए हकीकत में हम सावधान रहें, सतर्क रहें, जिससे कि हम सब के सब स्वर्ग राज्य में अनंत जीवन का सुख भोगने वाले बन सके। वही प्रभु हम सबों को आशीष दें, पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर, आमीन।